हम सभी में से किसी को भी मच्छर बिल्कुल नहीं पसंद है, मच्छरों से हमें सख्त नफरत है, लेकिन क्या मच्छरों को दुनिया से इरेडिकेट कर देना एक अच्छा आइडिया होगा? बिल्कुल भी नहीं। और क्यों नहीं, इस बात का जवाब आज हम देखेंगे इस वीडियो में। Hey guys, this is Vaibhav Agarwal and let's get started with today's video. अगर ऑल एंड ऑल बात की जाए तो पूरी दुनिया में there are more than 3500 species of mosquitoes और इनमें से 100 Species ही ऐसी हैं जो अपने साथ डिजीजेस कैरी करती हैं। अब जलवा देखिए कितना कमाल है कि ये 100 Species ने ऑलरेडी इतनी डिजीजेस स्प्रेड की है जिससे इतने लोग मरे हैं जितने आज तक के इतिहास में जितने भी ग्लोबल वॉर्स हुए हैं उसमें भी इतने लोग नहीं मरे जितने मच्छरों ने मारे। तो हम सोचते हैं बड़ी अच्छी बात होगी अगर दुनिया से मच्छरों को ख़त्म ही कर दिया जाए, but is that a good idea? Not at all. सबसे पहली चीज़ तो ये कि कई सारे ऐसे बर्ड्स होते हैं, कई सारे ऐसे Insects होते हैं जो मच्छर को ही अपना खाना बनाते हैं, और अगर मच्छर ख़त्म हो जाए शायद इन्हें इनका खाना नहीं मिले, शायद कोई ऑल्टरनेट सोर्स अवेलेबल हो भी, लेकिन there are many plants, many flowers on this planet जो मच्छरों पे ही डिपेंड करते हैं पॉलिनेशन के लिए। पॉलिनेट होने के लिए उन्हें मच्छरों की ज़रूरत होती है और उन पे डिपेंड करते हैं। अगर यही mosquitoes ख़त्म कर दिए जाए तो वो पॉलिनेट नहीं हो पाएंगे, जिसकी वजह से कई सारे जानवरों को शायद अपना खाना नसीब नहीं हो पाएगा। And we all know about the ecological ecosystem, जिस पे बहुत बड़ा असर आ सकता है। इकोसिस्टम में हम सभी को पता है कैसे एक चीज़ दूसरे से कनेक्टेड होती है, एंड इसमें से एक भी अगर हमने हटा दी तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं दूसरे सभी चीज़ों पर, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। इसके लिए मच्छरों से तो हमें डील करना ही पड़ेगा, लेकिन अगर आप डील नहीं करना चाहते तो आपको एंटार्क्टिका या आइसलैंड जैसे देश में चले जाना चाहिए जहाँ पे मच्छरों का नामो निशान नहीं मिलता।